हेलो फ्रेंड्स, मैं Nitesh Gupta exam train channel से आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगा कि जो कोई भी हमारे इस exam trend चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर ले, और दोस्तों नोटिफिकेशन के लिए आप लोग बेल आइकन पर ज़रूर से प्रेस किया करिए, तभी आपको डेली रूटीन में जो हमारा वीडियो जाता है उसके नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। और दोस्तों हमारे इस exam trend चैनल पर आपको daily current affairs, UP special घटना चक्र का सार, भारत की राज्य व्यवस्था, static GK, science, geography, economics, इन सभी विषयों की मुफ्त क्लासेस दी जाती हैं। तो आप हमारे exam trend चैनल पर विजिट कीजिए और वहां से इन सभी विषयों की मुफ्त क्लासेस देख सकते हैं। ठीक है, बात करते हैं दोस्तों आज की अपने टॉपिक की। दोस्तों हमारा टॉपिक है हिस्ट्री स्पेशल। ठीक है, और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं पार्ट 60 को कवर करने वाले हैं। और दोस्तों हम लोग सबसे अच्छी बात तो ये है कि आज हम लोग दो टॉपिक को एक साथ कवर करने वाले हैं। ठीक है, दो टॉपिक को एक साथ कवर करने वाले हैं। तो कौन-कौन से टॉपिक हैं वो? गांधी-इरविन समझौता और कांग्रेस का कराची अधिवेशन 1931। इन दोनों टॉपिक को हम लोग एक साथ पढ़ने वाले हैं। इन दोनों टॉपिक से दोस्तों अभी तक जितने भी क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं उन सभी क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बिल्कुल डिटेल में। तो आइए शुरुआत करते हैं। दोस्तों आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि गांधी-इरविन समझौता हुआ मुख्य रूप से। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि गांधी-इरविन समझौता हुआ मुख्य रूप से, तो दोस्तों कब हुआ था? golmez sammelan में कांग्रेस की भागीदारी सहज करने के लिए हुआ था। कब हुआ था? मुख्य रूप से जो है golmez sammelan में कांग्रेस की भागीदारी सहज करने के लिए। तो दोस्तों गांधी जी ने फरवरी 1931 में वायसराय लॉर्ड इरविन से भेंट की और उनकी बातचीत 15 दिनों तक चली, जिसके परिणाम स्वरूप 5 मार्च 1931 को एक समझौता हुआ जिसे गांधी-इरविन समझौते के नाम से जाना गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये दोस्त दोस्तों ये डेट जो है यह मोस्ट इंपॉर्टेंट है, डेट को एकदम दिमाग में फीड कर लीजिए। ठीक है, कोरिलेट कर लीजिए। अगर आपको नहीं याद हो रहा है तो किसी भी जो कोई भी आपके फ्रेंड सर्किल में कोई भी आपका मित्र हो जिसका बर्थडे जन्मदिन 5 मार्च को हो या उसके आसपास में हो, उससे आप कोरिलेट करके याद कर लीजिए। 5 मार्च 1931 को सबसे पहले गांधी-इरविन समझौता हुआ था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इस समझौते के तहत कांग्रेस को सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करना पड़ा था। कांग्रेस द्वितीय golmez sammelan में भाग लेने के लिए तैयार हो गई। ठीक है, और वस्तुतः प्रथम golmez sammelan में कांग्रेस शामिल नहीं हुई थी। यह समझौता मुख्य रूप से golmez sammelan में कांग्रेस की भागीदारी सहज करने के लिए हुआ था। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा है कि गांधी-इरविन समझौता हुआ था, तो अभी अभी तो हम लोग पढ़े हैं गांधी-इरविन समझौता कब हुआ था, 1931 में हुआ था, 5 मार्च 1931 को, ठीक है। तो 1931 डेट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद करके रखेंगे। बहुत बार ये क्वेश्चन दोस्तों रिपीट हो चुका है और आगे भी ये ऐसे ही रिपीट होता रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा है कि 5 मार्च 1931 को कौन सा समझौता हुआ। देखिए एक ही क्वेश्चन कितनी बार आया हुआ है और थोड़ा सा बस आगे पीछे आगे पीछे वर्ड्स करके जो है एक ही क्वेश्चन बार बार आ रहा है एग्जाम में, ठीक है। तो इसको याद कर लीजिएगा, 5 मार्च 1931 को कौन सा समझौता हुआ था, गांधी-इरविन समझौता, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि गांधी-इरविन समझौते पर हस्ताक्षर हुए, तो गांधी-इरविन समझौते पर वही 5 मार्च 1931 में हस्ताक्षर हुए थे, ठीक है, तभी तो वो समझौता हुआ था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, गांधी-इरविन समझौता 5 मार्च 1931 को संपन्न हुआ और इस समझौते के अनुसार, ठीक है, तो देख लेते हैं कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट इसमें क्या बातें कही गई थी, क्या हुआ था समझौते में, ठीक है। इसके अनुसार दोस्तों गांधी-इरविन समझौते के अनुसार सबसे पहली बात तो ये है कि गांधी जी के नेतृत्व में कांग्रेस सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करने के लिए तैयार हो गई। दूसरी बात क्या हुई थी कि सभी युद्ध बंदियों जिनके विरुद्ध हिंसा का आरोप नहीं था उनको रिहा करने का आदेश दिया जाए, ठीक है। तीसरा क्या था कि विदेशी कपड़ों और शराब की दुकानों पर शांतिपूर्ण धरना देने का अधिकार, ठीक है। नेक्स्ट बात करें समुद्र तटीय प्रदेश, समुद्र तटीय प्रदेशों में बिना नमक कर दिए नमक बनाने की अनुमति, ठीक है। तो सबको पता है उस टाइम नमक पे कर लगता था, तो जो है एक यह भी था, यह भी समझौता हुआ था कि समुद्र तटीय प्रदेशों में बिना नमक कर दिए नमक बनाने की अनुमति। अगला क्या था, कांग्रेस द्वितीय golmez sammelan में भाग लेने के लिए तैयार हो गई, लेकिन इस समझौते ने जनता को निराशा किया क्योंकि भगत सिंह, सुखदेव एवं राजगुरु को फांसी न दिए जाने की जनता की मांग को इसमें सम्मिलित नहीं किया गया था, ठीक है। तो भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु, इन तीनों लोगों को सबको पता है कि फांसी होने वाली थी और इस समझौते के अनुसार ऐसा कुछ नहीं हुआ कि इनकी फांसी को टाल दी जाएगी, ठीक है। तो इसके वजह से जनता बहुत ही उदास चल रही थी उस टाइम में। चलिए आगे बढ़ते हैं। किसका स्थगन गांधी-इरविन समझौते में किया जाना प्रस्तावित था? किसका स्थगन गांधी-इरविन समझौते में किया जाना प्रस्तावित था? तो दोस्तों सविनय अवज्ञा आंदोलन का जो है स्थगन गांधी-इरविन समझौते के दौरान स्थगन करना जो है प्रस्तावित था। अगला क्वेश्चन हमारा है कि किसने इरविन तथा गांधी को दो महात्मा कहा था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, सरोजनी नायडू जी ने गांधी और इरविन जी को दो महात्मा कहा था। ये क्वेश्चन भी हमारे एग्जाम में दो बार आ चुका है, ठीक है। तो आप लोग इसको भी याद करके रखिएगा, भूलिएगा मत, ठीक है। आगे फिर से आने का चांस है कि दो महात्मा किसको कहा जाता था, तो गांधी और इरविन को। और किसने कहा था दो महात्मा, तो सरोजनी नायडू जी ने कहा था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि गांधी-इरविन समझौते के हस्ताक्षरित होने में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? तो दोस्तों तेज बहादुर सप्रू जी थे, इन्होंने जो है गांधी-इरविन समझौते के हस्ताक्षरित होने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। सविनय अवज्ञा आंदोलन के विस्तारित होते स्वरूप को देखते हुए वायसराय इरविन ने देश में सौहार्द का वातावरण उत्पन्न करने के उद्देश्य से 26 जनवरी 1931 को गांधी जी को जेल से रिहा कर दिया और तेज बहादुर सप्रू तथा एम आर जयकर के प्रयत्नों से गांधी एवं इरविन के मध्य फरवरी 1931 में दिल्ली में वार्ता आरंभ हुई। सबसे पहले बात की शुरुआत कहाँ से हुई गांधी जी और इरविन के बीच, तो फरवरी 1931 में, और कहाँ पे, तो दिल्ली से जो है इन दोनों लोगों की, गांधी जी की और इरविन जी की बातचीत की शुरुआत हुई, ठीक है। और आगे चल के 5 मार्च 1931 को दोनों के मध्य एक समझौता हुआ जो गांधी-इरविन समझौते के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और इस समझौते के परिप्रेक्ष्य में सरोजिनी नायडू ने गांधी और इरविन को दो महात्मा की संज्ञा दी थी। क्या कहा था सरोजिनी नायडू जी ने कि गांधी और इरविन दो महात्माओं का काम कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा सरोजिनी नायडू जी ने कहा था। तो इससे भी क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में, इसको भी याद करके रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है कि किसने गांधी-इरविन समझौते में महात्मा गांधी के लाभ को सांत्वना पुरस्कार कहा था? तो दोस्तों एलन कैंपबेल जॉनसन ने जो है कहा था ऐसा सांत्वना पुरस्कार के लिए। इरविन के जीवनीकार एलन कैंपबेल जॉनसन ने गांधी-इरविन समझौते में महात्मा गांधी को लाभों को सांत्वना पुरस्कार और इरविन के एकमात्र आत्मसमर्पण के रूप में बातचीत के लिए सहमत होने को कहा था, ठीक है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हमारा जो है इस टॉपिक, ये टॉपिक ओवर होता है और हम लोग नेक्स्ट जो है बात करते हैं कांग्रेस का कराची अधिवेशन के बारे में, जो कि 1931 में ही हुआ था, ठीक है। तो आइए इसके भी क्वेश्चन देख लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन का सभापतित्व किया था? तो दोस्तों वल्लभ भाई पटेल ने किया था, सबको पता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गांधी-इरविन समझौते को मंजूरी देने के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल की अध्यक्षता में 29 मार्च 1931 को कांग्रेस का कराची अधिवेशन हुआ था, ठीक है। कब हुआ था? 29 मार्च 1931 को, ठीक है, कांग्रेस का कराची अधिवेशन हुआ था।
और अगर हम लोग गांधी इरविन समझौते की बात करें तो इसी से थोड़ा सा पीछे चल जाइए, 5 मार्च 1931, ठीक है। कब चले जाएंगे? 5 मार्च 1931 को चले जाएंगे तो गांधी-इरविन समझौता आ जाएगा। और उसी से थोड़ा आगे बढ़ेंगे 29 मार्च 1931 को तो कांग्रेस का कराची अधिवेशन, ठीक है। इसी अधिवेशन में दोस्तों पहली बार कांग्रेस ने मौलिक अधिकारों और राष्ट्रीय आर्थिक कार्यक्रमों से संबद्ध प्रस्ताव पारित किए। और इसी अधिवेशन में कुछ लोगों के विरुद्ध विरोध करने पर गांधी जी ने कहा था कि गांधी मर सकता है, गांधीवाद नहीं, ठीक है। क्या कहा था गांधी जी ने कि गांधी मर सकता है, गांधीवाद नहीं। यह पहला अवसर था जब पूर्ण स्वराज को कांग्रेस द्वारा परिभाषित किया गया था। किसके द्वारा? पूर्ण स्वराज के द्वारा कांग्रेस को परिभाषित किया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि 1931 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन के लिए जिसकी अध्यक्षता सरदार पटेल कर रहे थे, किसने मूल अधिकारों तथा आर्थिक कार्यक्रमों पर संकल्प प्रारूपित किया था? ठीक है, तो दोस्तों पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने संकल्प प्रारूपित किया था। 1931 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन में पारित मूल अधिकारों तथा आर्थिक कार्यक्रमों पर संकल्प पंडित जवाहरलाल नेहरू ने प्रारूपित किया था तथा एम एन राय ने इसमें सहयोगी की भूमिका निभाई थी। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारा आज का ये लास्ट क्वेश्चन होगा दोस्तों, किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन 1931 को महात्मा गांधी की लोकप्रियता और सम्मान की पराकाष्ठा माना है? तो दोस्तों एस सी बोस, ठीक है, सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन 1931 को महात्मा गांधी की लोकप्रियता और सम्मान की पराकाष्ठा माना है। ठीक है, कौन माना है? तो सुभाष चंद्र बोस जी ने। चलिए दोस्तों हम लोग कुछ बात करने हैं, करने वाले हैं एग्जाम स्पेशल के बारे में, ठीक है, कि एग्जाम में किस तरह से क्वेश्चन पुट होते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप देख लीजिए, मैक्सिमम दो मिनट का चीज़ है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आइए देखते हैं दोस्तों, कभी-कभी कूट आ जाता है, ठीक है, क्या आ जाता है, कभी-कभी कूट आ जाता है। एक तरफ आपको ऐसे दे देगा घटनाएं और दूसरे दूसरे साइड क्या दे देगा, कालानुक्रम। तो आपको घटना और कालानुक्रम मिलाना रहता है, ठीक है। तो इस चीज को आप अच्छे से आज समझ लीजिए। सबसे पहले हम लोग बात कर रहे हैं गांधी-इरविन समझौते की दोस्तों। तो यह कब हुआ था? 5 मार्च 1931 को। डेट एकदम अच्छे से याद कर लीजिए, ठीक है। गांधी-इरविन समझौता, जैसे ही कोई गांधी इरविन का नाम ले एक साथ तुरंत आपके मुंह से निकलना चाहिए 5 मार्च 1931, ठीक है। भगत सिंह को दोस्तों फांसी कब दी गई थी? तो 23 मार्च 1931 को दी गई थी। और इसी दिन जो है 23 मार्च 1931 को ही सुखदेव और राजगुरु को भी फांसी दी गई थी। तीनों लोग को एक ही दिन दी गई थी, भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु, ठीक है। कब दी गई थी फांसी? तो 23 मार्च 1931 को।
नेक्स्ट हमारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन कब हुआ था? तो तुरंत आपके मुंह से निकलना चाहिए 29 मार्च 1931। वैसे हम लोग ये भी कह सकते हैं कि यह 26 से 29 के बीच में हुआ था, ठीक है। 26 से 29 मार्च तक यह कांग्रेस का कराची अधिवेशन चला था। अगला है हमारा पूना समझौता। तो दोस्तों पूना समझौता कब हुआ था? 24 सितंबर 1932 को जो है पूना समझौता हुआ था। कब हुआ था? 24 सितंबर 1932। नेक्स्ट बात करते हैं द्वितीय golmez sammelan कब हुआ था? तो दोस्तों यह 7 सितंबर 1931 को हुआ था। कब हुआ था? 7 सितंबर 1931 को, ठीक है। तो इसको हम लोग कहाँ लगा देंगे? यहाँ लाके आप लोग लगा लीजिएगा, ठीक है। गांधी-इरविन, सबसे पहले गांधी-इरविन समझौता, उसके बाद पाँच मार्च 1931 को, ठीक है, पाँच मार्च 1931 को गांधी-इरविन समझौता, फिर 7 सितंबर 1931 को द्वितीय golmez sammelan, ठीक है। तो ये सब आप लोग लाइन से याद कर लीजिएगा। 5 मार्च को गांधी-इरविन, 23 मार्च को भगत सिंह और सुखदेव राजगुरु, इन तीनों लोगों को फांसी। उसके बाद 26 से 29 मार्च तक 1931 में ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन, ठीक है। उसके बाद आपका द्वितीय golmez sammelan 7 सितंबर 1931 और उसके बाद 24 सितंबर 1932 में पूना समझौता, ठीक है। तो इसको आप लोग लाइन से सेट कर लीजिएगा और अच्छे से याद कर लीजिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से जो है क्वेश्चन पुट होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट में दोस्तों हम लोग पढ़ने वाले हैं golmez sammelan, ठीक है। क्या पढ़ेंगे अगले पार्ट में? हम लोग पढ़ेंगे golmez sammelan. अगर आपको दोस्तों ये वीडियो पसंद आ रहा है तो दोस्तों प्लीज लाइक और शेयर जरूर करिएगा, कमेंट तो बनता ही बनता है, ठीक है। और दोस्तों नेक्स्ट पार्ट में अगर आपको golmez sammelan से कोई भी कंफ्यूजन है तो आप हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए और उस टॉपिक को भी कवर करते चलिए, ठीक है। Thank you friends, thank you so much.